हेलो दोस्तों, इस वीडियो को देखने से पहले हमारे यूट्यूब चैनल रूबरू Bihar को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारा लेटेस्ट वीडियो मिले आपको सबसे पहले।
नमस्कार, रूबरू Bihar की श्रेणी में आज हम बात करेंगे Bihar के एक क्रिकेटर सईद saba karim के बारे में, जिन्होंने भारतीय क्रिकेट टीम में विकेट कीपर बल्लेबाज के रूप में अपनी पहचान बनाई। सईद saba karim का जन्म Bihar की राजधानी patna में चौदह नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ को हुआ था। saba karim का पूरा नाम सईद saba karim है। उन्होंने सेंट जेवियर्स हाई स्कूल से प्रारंभिक शिक्षा ली। saba karim दाएं हाथ के बल्लेबाज और एक विकेट कीपर थे। उन्होंने क्रिकेट के अलावा कॉरपोरेट सेक्टर में भी काम किया। saba karim ने TISCO के कॉरपोरेट कम्युनिकेशंस डिवीजन में भी काम किया है। saba karim ने महज पंद्रह वर्ष की आयु में अपनी हाई स्कूल की शिक्षा लेने के तुरंत बाद प्रथम श्रेणी के क्रिकेट खेलने की शुरुआत की। करीम ने उन्नीस सौ बिरासी तिरासी में Bihar के अपने प्रथम श्रेणी के कैरियर की शुरुआत की। उसके बाद उन्होंने उन्नीस सौ नब्बे से इक्यानवे रणजी ट्रॉफी में उड़ीसा के खिलाफ दो सौ चौंतीस का अपना सर्वश्रेष्ठ स्कोर बनाया। वर्ष उन्नीस सौ छियानवे से संतानवे में पहली बार saba karim का चयन दक्षिण अफ्रीका में मानक बैंक सीरीज में नयन मोंगिया के स्थान पर भारत के लिए उन्हें पहली बार चुना गया था, जिसमें उन्होंने बल्लेबाजी में अच्छा प्रदर्शन किया। saba karim ने उस मैच में पहली पारी में पचपन और अगले मैच में अड़तीस रन बनाए थे। उन्नीस सौ संतानवे में saba karim को दक्षिण अफ्रीका के विरुद्ध वनडे खेलने का मौका मिला। saba karim ने चौंतीस वनडे मैच और एक टेस्ट मैच खेला, जिसमें उनका प्रदर्शन काफी उम्दा था। क्रिकेट में तेजी से उभर रहे saba karim के लिए एक वक्त बेहद बुरा आया, जब मई दो हज़ार में बांग्लादेश के खिलाफ एक वनडे मैच के दौरान उनकी आंखों में चोट लग गई। वो आंखों की वजह से क्रिकेट से बाहर हो गए। आंखों में चोट की वजह से उनका क्रिकेट कैरियर खत्म हो गया। saba karim को वर्ष दो हज़ार अठारह में बी सी सी आई का नया जनरल मैनेजर बनाया गया है। saba karim का कार्यकाल एक जनवरी दो हज़ार अठारह से शुरू हुआ है। इस पद पर करीम को कई महत्वपूर्ण जिम्मेदारियों को निभाने का मौका मिला है, जिसमें क्रिकेट विभाग को रणनीतिक दिशा देना, परिचालन योजना को लागू करना, बजट बनाना, मैच खेलने के नियमों के अनुसार स्थलों के मानकों तथा घरेलू कार्यक्रम के प्रशासन की निगरानी और निर्धारण करना होगा।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल रूबरू Bihar को सब्सक्राइब करें और Bihar के निष्पक्ष एवं ताज़ा खबरों के लिए हमारे वेबसाइट Bihari डॉट न्यूज़ को विजिट करें। शुक्रिया।